नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
उन्नीस सौ अट्ठानवे की फिल्म दिल से के गाने छैया छैया से मलाइका अरोड़ा को पॉपुलैरिटी मिली थी। गाना हिट रहा और मलाइका को छैया छैया गर्ल नाम से पहचान मिल गई। हालांकि वो इस गाने के लिए पहली पसंद नहीं थी। इस गाने में सबसे पहले रवीना टंडन को लिया जा रहा था और उसके बाद शिल्पा शेट्टी को। हालांकि किस्मत से ये गाना मलाइका के खाते में आया, जिन्हें उस वक्त तक कोई खास पहचान नहीं मिली थी। ये किस्सा गाने की कोरियोग्राफर फराह खान ने शेयर किया है। फराह खान हाल ही में कोलकाता में हुए अल्फा नेटवर्क के इवेंट में शामिल हुई थी। इस दौरान उन्होंने पॉपुलर गाने छैया छैया पर बात करते हुए कहा, मलाइका को हमने उस गाने में शूटिंग शुरू होने के महज दो दिन पहले साइन किया था, क्योंकि उस गाने के लिए हर हीरोइन मना कर चुकी थी। इसलिए मैं कहती हूँ कि इंसान को सही वक्त में सही जगह मौजूद होना चाहिए। उस समय कोई नहीं जानता था कि मलाइका अरोड़ा कोई मॉडल है। आगे फराह ने कहा कि मैं उसे अरबाज खान के जरिए जानती थी। हालांकि मुझे तब तक ये भी नहीं पता था कि वो अच्छी डांसर है या नहीं। हमने शिल्पा शेट्टी, रवीना से लेकर न जाने कितनी हीरोइन को ये गाना ऑफर किया था। हर हीरोइन किसी न किसी वजह से वो गाना करने के लिए इनकार कर चुकी थी। बता दें कि मलाइका अरोड़ा ने एमटीवी इंडिया में बतौर वीजे पार्टिसिपेट किया था। इसके बाद वो क्लब एमटीवी के शो में लोगों का इंटरव्यू लिया करती थी। आगे उन्होंने साइरस का शो लव लाइन और स्टाइल चेक को होस्ट किया था। मलाइका ने बतौर विजय पहचान बनाने के बाद मॉडलिंग करियर की शुरुआत की। सबसे पहले तो बतौर एक्टर पॉपुलर सॉन्ग गुरनालो इश्क मीठा में नजर आई थी। इसके बाद उन्हें असल पहचान उन्नीस सौ अट्ठानवे में रिलीज हुई फिल्म दिल से के गाने छैया छैया से इंडस्ट्री में पहचान मिली थी।
इसी के साथ बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।